ये क्यों नहीं आ रहा है मुनार? इसको जो है सो, इसमें क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन में कि 27 solid iron spheres each of radius r and surface area capital S are melted to form a sphere. Okay, ठीक है। अब देखो इसमें क्या बोल रहा है कि आयरन स्फीयर्स है मान लो छोटे छोटे, ठीक है, लाइक this, लाइक दिस, इनको भी छोटा मानो, ठीक है। अब यहाँ पे मान लो ये छोटे छोटे स्फीयर्स है, अब इसका जो रेडियस है आयरन स्फीयर, और ये कितने टोटल 27, ठीक है। अब इनका रेडियस क्या है, आर है, आर है और, और ठीक है, that is S, surface area क्या है, एस है। अब ये कह रहा है कि ये जो स्फीयर्स है छोटे छोटे, इनको मेल्ट करके एक बड़ा स्फीयर बनाया गया, यानी वो जो 27 छोटे छोटे स्फीयर थे उनको मेल्ट करके एक बड़ा स्फीयर बनाया गया लाइक दिस, ठीक है। तो ये आगे बोल रहा है कि वो जो बड़ा स्फीयर बना है उसका सरफेस एरिया क्या है, एस डैश है, नया सरफेस एरिया होगा, ठीक है। अच्छा, अब ये कह रहा है कि what is the radius R dash of the new sphere, यानी कि ये जो नया स्फीयर है इसका रेडियस कितना होगा, what will be the radius of new sphere, ठीक है, what will be the radius, इसका हमें क्या निकालना है, आर डैश निकालना। अब देखो यहां पे हम किससे रिलेट कर सकते हैं, वेट अ सेकेंड, अच्छा ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, अब देखो यहाँ पे हम किससे, अब छोटे छोटे स्फेयर्स को मेल्ट किया गया और हम ये जानते हैं अगर हम सरफेस एरिया का इसमें जिक्र है तो सरफेस एरिया रेडियस से कैसे कनेक्टेड होता है। अगर हम सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर की बात करें, सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर, कोई भी जनरल स्फेयर, तो क्या होता है? What is the surface area of sphere? That is 4 pi r square, यही होता है, ठीक है। और वॉल्यूम क्या होता है स्फेयर का? 4 by three pi r cube, cube, ठीक है। वॉल्यूम क्या होता है? 4 by three pi r cube sphere का, ओके। तो अब यहां पे अगर हम बात करें कि सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर क्या है, 4 पाई आर स्क्वायर, ओके। तो अब यहां पे ये 27 छोटे छोटे स्फेयर मेल्ट करके ये बड़ा स्फेयर बन रहा है, तो बताओ ये किस चीज में कंट्रीब्यूट कर रहा है, क्योंकि हमें क्या निकालना है, रेडियस निकालना है। तो अगर हम छोटे छोटे सरफेस एरिया की बात करें, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, देखो 27 इंटू 4 पाई आर स्क्वायर, यही तो होगा इसका सरफेस एरिया। और इसका सरफेस एरिया क्या होगा? अच्छा, दूसरी चीज, अगर आप बात करो कि ये जो छोटे छोटे स्फेयर्स हैं ये जब मेल्ट होंगे तो ये बताओ इन छोटे छोटे सरफेस एरिया का सबका सम बड़े सरफेस एरिया के बराबर होगा। Are you sure? मतलब ये जो छोटे छोटे स्फेयर्स हैं इनका सरफेस एरिया एस है, पॉइंट समझ में आया? अब जब ये 27 के 27 मेल्ट कर दिए जाएंगे, एक बड़ा स्फेयर बना दिया जाएगा, तो ये जो इनके सरफेस का एरिया है, ये पूरा सरफेस एरिया बड़े वाले सरफेस एरिया के बराबर होगा, मतलब 27 के 27 का। पक्का? श्योर? क्या चीज इक्वल हो सकती है? मैं नहीं कह रहा बराबर नहीं हो सकता, लेकिन क्या ऐसा हमेशा होगा? नहीं। सरफेस एरिया जरूरी नहीं कि बराबर हो।
एक चीज बराबर है, that is volume. क्योंकि अगर मान लो ये 10 बॉल है, इस 10 बॉल का वॉल्यूम होगा, ठीक है। अब 10 के 10 के बॉल को, जैसे आपके आटा है, आटा है उसका अपने एक वॉल्यूम है, आपने 10 लोई मिला के एक बड़ा लोई बना ली, तो ये बताओ उस आटे का वॉल्यूम 10 का इसके वॉल्यूम के बराबर होगा ना, ठीक है। तो वॉल्यूम बराबर हो सकता है लेकिन सरफेस एरिया जरूरी नहीं है, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, इस क्वेश्चन में ये कह रहा है, कहां गया, हाँ, कि अगर 27 solid iron spheres each of radius r and surface area S are melted to form a sphere with surface area S dash, find the radius of the new sphere. Point समझ में आया? तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर सरफेस एरिया हमें निकालना है तो हमें रेडियस पता होना चाहिए, तो हमें तो रेडियस पता नहीं है, ठीक है। तो यहां पे बराबर हम क्या कर सकते हैं, इन 27 का देखो, इन 27 का क्या हो जाएगा, वॉल्यूम इक्वल होगा बड़े वाले के, ठीक है। मतलब ये जो 27 है इनका जो वॉल्यूम होगा क्या होगा, volume four by three pi r cube. वो बड़े वाला जो स्फेयर है वो क्या हो जाएगा, four by three pi r dash cube के बराबर होगा। पॉइंट समझ में आया? तो हमेशा याद रखिए कोई भी चीज फिगर है मेल्ट करके या जो है कंबाइन करके अगर बनाया जा रहा है तो उसका वॉल्यूम बराबर हो सकता है, होगा, ठीक है, लेकिन सरफेस एरिया, हाँ सरफेस एरिया नहीं। अगर क्वेश्चन में बोल रहा है, क्वेश्चन में अगर बोल रहा है, ठीक है, जैसे मैंने कल दिया था सिलेंडर वाला, उसको हमने हाइट क्या किया था, हाफ किया था, रेडियस क्या कर दिया था, डबल, तो क्या आया था सरफेस एरिया का रेशियो, कर्व सरफेस दोनों इक्वल था ना, समझ में आ गया। तो इसका मतलब ये हो गया अगर हम कोई ट्रांसफॉर्मेशंस कर रहे हैं तो एरिया हो सकता है इक्वल आ जाए, लेकिन जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे वही चीज हो रहा है कि यहाँ पे इक्वल क्या हो सकता है हमेशा, जब भी कन्वर्जन होता है, जैसे एक तार है उसको पिघला के एक क्यूब बना दिया गया तो उसका एरिया नहीं जरूरी इक्वल हो, लेकिन वॉल्यूम हमेशा इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब क्या हो गया, देखो four by three pi, four by three pi cancel, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, r dash cube is equal to twenty seven r cube, that means r dash cube क्या हो जाएगा, आर डैश क्या हो जाएगा, क्यूब रूट ऑफ, क्योंकि ये क्यूब इधर ट्रांसफर होगा तो that will be twenty seven r cube. तो what you will get it finally, तो 27 का क्यूब रूट क्या हो जाएगा, 3, और आर क्यूब का that is 4, यानी नया वाला जो स्फेयर होगा उसका रेडियस पुराने वाले का 3 गुना होगा, ठीक है। ये हमने निकाल लिया।
ठीक है, अब देखो नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ये कह रहा है find the ratio of S and S dash, यानी कि जो पुराना सरफेस एरिया है एक छोटे आयरन स्फीयर का उसका और नया सरफेस एरिया जो बड़े स्फीयर का है उसका आप क्या निकालो, रेशियो निकालो। तो देखो जब भी रेशियो वाला क्वेश्चन हो तो उसमें बड़ा संभल के कि किसका किससे रेशियो, क्योंकि ऑप्शन में उल्टा भी दिया होगा। जैसे मैं अगर S is to S dash निकाल रहा हूं, अगर ये वन इज टू थ्री है तो S dash is to S हमेशा थ्री इज टू वन होगा। इसकी पोजीशन जैसे ही चेंज होगी तो रेशियो भी चेंज होगा। पॉइंट समझ में आया? तो ये बड़ा ध्यान देना होता है। तो रेशियो किसका पूछा गया है, S अपॉन एस डैश का। तो अब एस क्या है, सरफेस एरिया ऑफ छोटा स्फीयर, ठीक है। तो अब वो क्या हो जाएगा, that is four pi R square, और सरफेस एरिया ऑफ बड़ा स्फीयर यह क्या हो जाएगा, फोर बाई आर डैश का स्क्वायर। अब यहां पे क्या हो जाएगा, फोर पाई फोर पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब रेडियस क्या है, दैट इज आर स्क्वायर, ये तो वही रहेगा। आर डैश का क्या रिलेशन अभी निकाला था कि वो यस थ्री आर का क्या हो जाएगा, स्क्वायर, तो ये हो जाएगा R square upon that is twenty seven R square, cancel, sorry nine, ठीक है।
square हो।
तो ये हो जाएगा नाइन आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारा S is to S dash कितना हो जाएगा, वन इज टू नाइन, ठीक है। तो याद रखिएगा हमेशा दोनों ऑप्शंस रहेंगे, बट हमें बड़ा संभल के सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट, इस टाइप के तो क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ये भी कर चुके हैं। अभी मैं कराता हूँ, देखिए क्वेश्चन जो मैंने बोला था रिवर एंड इस टाइप का, इधर से लेता हूँ बेटा, इधर से।
हम्म, हाँ चलो अब ये क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है। पहले क्वेश्चन लिख लीजिए क्योंकि इस क्वेश्चन में हम तीन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो अभी आप खुद ही सॉल्व करेंगे और आंसर बताएँगे। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं इस क्वेश्चन में कि it cost 2200 to paint the inner curve surface of a cylindrical vessel 10 metre deep. यानी कि एक सिलेंड्रिकल वेसल है और इनर आउटर जब भी बोले तो समझ लो हॉलो है, ठीक है। तो कह रहा है कि ये जो सिलेंड्रिकल वेसल है इसको अंदर से पेंट करने में कितना पैसा लगा, 2200 रुपए। अब देखो जब भी कॉस्ट ऑफ पेंटिंग आती है तो वो डिपेंड करता है कितना एरिया पेंट हुआ है और किस रेट से पेंट हुआ है, यही तो होता है। तो कह रहा है कि if the cost of painting is rupees twenty per metre square तो find the inner curve surface area. तो इनर कर्व सरफेस एरिया कैसे आ जाएगा, ये 10 मीटर हाइट हो गई, ठीक है, तो इनर कर्व सरफेस एरिया क्या आ जाएगा? Curve surface area of cylinder क्या होता है? टू पाई आर एच। ठीक है, तो हमारे दिमाग में आएगा भाई टू पाई आर एच, लेकिन रेडियस तो नहीं पता, लेकिन कॉस्ट दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है, तो जो एरिया पेंट हुआ है वो इनर कर्व सरफेस एरिया ही तो है। तो हम इस कॉस्ट और रेट से क्या निकाल सकते हैं, और वो क्या होगा,
Area inner curved surface area.
क्योंकि वही पेंट हुआ है। ठीक है, तो चलिए निकालिए। समझ में आया? अच्छा, एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे ये मीटर स्क्वायर है और ये मीटर में भी है, तो यहाँ यूनिट कन्वर्जन की कोई जरूरत नहीं है।
One hundred meter square.
कितना गया?
One hundred.
110 मीटर स्क्वायर। गुड। अब आगे आ गया रेडियस ऑफ द बेस निकालो। अब रेडियस ऑफ द बेस कैसे निकालोगे?
Area.
How you will find the radius?
R.
किस चीज को यूज करोगे रेडियस निकालने के लिए? एरिया। कौन सा एरिया?
Cylinder.
अभी जो आया तुम्हारा इनर कर्व सरफेस एरिया, ये क्या होगा? टू पाई आर एच।
R.
कितना आया?
Ten.
110। तो ये टू पाई आर एच के बराबर ही तो होगा, और हाइट 10 दी हुई है, तो यहां से रेडियस आ जाएगा। देखो हमेशा ये याद रखना क्या चीज निकालना है और उसको निकालने के लिए क्या-क्या चाहिए, बस हमें यही ध्यान देना होता है। जैसे मान लो मुझे निकालना है रेडियस, तो रेडियस या तो उसके वॉल्यूम से आएगा या तो एरिया से आएगा। तो एरिया क्या दिया हुआ है? यस दिया हुआ है, तो इसका मतलब वहीं से आएगा। ठीक है,
One point two five metre.
1.25 metres. Okay, अब देखो क्या बोल रहा है, find the capacity of vessel. Capacity, capacity means volume. तो अब वॉल्यूम निकालना है तो ये वेसल कैसा है, सिलेंडर, उसके लिए क्या क्या चाहिए, आर चाहिए और क्या चाहिए, एच, आर भी आ गया, हाइट दी हुई है, तो फॉर्मूला क्या होता है,
Pi r square.
Yes, pi R square H. चलो वॉल्यूम निकाल के बताओ कितना होगा।
क्या अभी तक नहीं आया? Pi r square h, pi is what? 22 by 7, radius कितना है?
One point
1.25 into 1.25 into 10, तो ये आ जाएगा। तो एक काम करो 3.14 से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर लो, 3.14 into 1.25 into 1.25 into 10, तो देखो इंटू 10 करोगे तो ये तो 12.5 हो जाएगा, ठीक है। और 3.14 को इससे मल्टीप्लाई करो, देखो आ जाना चाहिए 3 स्टेप में। अगर मान लो कभी भी कैलकुलेशन 22/7 यूज करने के लिए बोल रहा है तो कभी-कभी कैलकुलेशन उसी से कट होती है आसानी से, लेकिन आपको लगता है 7 से कुछ नहीं कट रहा, ठीक है, और आपके पास टाइम नहीं है, तो आप फौरन क्या यूज कर लो, डेसिमल फिगर 3.14, ठीक है।
Forty nine point zero six two five three.
हम्म, तो 49.6 मीटर क्या होगा, मीटर यूनिट क्या होगी, क्यूब, यस।
Cube.
ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। हम्म, देखो, now write on this question. A river 3 meter deep and 40 meter wide is flowing at the rate of 2 kilometer per hour. How much water will fall into the sea in a minute? हो गया। अब देखो, जब इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं कि a river 3 meter deep and 40 meter wide, यानी कि जो रिवर है वो क्या है, मान लो कि हम इसको क्यूबॉइडल फॉर्म में सपोज करें, क्योंकि अगर एक रिवर बह रही है तो जाहिर सी बात है वो क्या हो गया, there will be a depth, there will be a width, और लंबाई तो कितनी भी हो सकती है। ठीक है, तो बेसिकली वो रफली वो क्या बना रहा है, एक क्यूबॉइड बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि वो कितना 3 मीटर डीप है, 40 मीटर क्या है वाइड, ठीक है, that is 3 metre deep और क्या है, sorry okay, that is 3 metre deep and 40 metres wide, okay. अब इसमें क्या है, इसमें क्या हो रहा है, पानी बह रहा है, ठीक है, ये नदी है जिसमें क्या बह रहा है, पानी, ओके। और ये कह रहा है कि ये पानी जो है 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बह रहा है, यानी कि what is the speed of flowing, 2 kilometre per hour, मतलब कि 2000 मीटर पर आवर, यानी एक घंटे में वो 2000 मीटर तक चलेगी, ठीक है। अब देखो क्या क्या कह रहा है, how much water will fall into sea in a minute, यानी एक मिनट में कितना पानी समंदर में गिरेगा। मान लो ये समंदर है, ठीक है, तो एक मिनट में इस नदी से पानी कितना समंदर में गिरेगा ये हमें निकालना है, ठीक है। तो ये बताओ ये जो नदी है एक घंटे में कितना डिस्टेंस कवर कर रही है,
Two kilometre
2 kilometre यानी 2000 मीटर। तो हमें निकालना कितनी देर का है, कितने मिनट में पानी, 1 minute.
one one
तो इसका मतलब है कि अगर वो एक घंटे में 60 मिनट्स में अगर वो 2000 मीटर कवर कर रही है तो 1 मिनट में, एक ही मिनट में निकालना है, ठीक है, तो कितना कवर करेगी, 2000 upon 60 metres, that is 100 by 3 metres. तो ये बताओ एक मिनट का ये 100 बाई 3 इस नदी का डिस्टेंस होगा, यानी एक मिनट में जो पानी फ्लो कर रहा है, मान लो एक मिनट में 100 बाई 3 यहां से यहां तक है, ठीक है, तो ये जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट, यानी ये जो वॉल्यूम है एक मिनट का, यही पूरा का पूरा इस समंदर में आ रहा है ना, ठीक है। तो इसका मतलब है एक मिनट में कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर आएगा, तो ये हो जाएगी लेंथ, ये हो जाएगी ब्रेथ और ये हो जाएगी हाइट, ठीक है। तो एक मिनट में कितना समंदर में फ्लो करेगा, that will be equal to volume of water in minutes, in 1 minute कितना हो जाएगा, that will be length कितनी है 100 इंटू 3, ब्रेथ कितनी है 40 और हाइट कितनी है 3, 3 3 cancel, that means 4000 metre cube.
three four three three
और एक मीटर क्यूब में कितना पानी होता है, मतलब कितना लीटर होता है एक मीटर क्यूब में,
एक मीटर क्यूब में
कितने लीटर वाटर होता है, मतलब कितना लीटर, लीटर लिक्विड होता है, कल बताया था। 1 metre cube is equal to how many litres, हम्म, थाउजेंड। तो कितना मीटर क्यूब वॉल्यूम आ रहा है?
Four
4000 metre cube. तो कितना लीटर हो गया? कितना हो गया? That means 1 2 3 4 5 6, इतने लीटर्स ऑफ वाटर, या फिर हम कह सकते हैं 4000 किलो लीटर ऑफ वाटर, इतना लीटर ऑफ वाटर उस नदी से एक मिनट के अंदर गिर रहा है कहां पे? समुंदर के अंदर। ठीक है, तो इसको लिख लो। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर 6 में क्या कह रहा है, इसको लिख लो। A village having a population of 4000, एक गांव में 4000 लोग रह रहे हैं। पहले क्वेश्चन लिख लो फिर उसके बाद।
हो गया। अब देखो यहाँ पे ये कह रहा है कि एक गांव है जहां पे चार हजार लोग रहते हैं। एक दिन में एक आदमी डेढ़ सौ लीटर पानी खर्च करता है, ठीक है। तो कह रहा है कि एक टैंक है जिसका ये डायमेंशन है, तो ऑब्वियसली क्यूबॉइडल टैंक है, that is length breadth and height. तो कह रहा है कितने दिन तक ये पानी चलेगा, तो यहां पे फिर निकालना है कितना दिन, नंबर ऑफ डेज। तो नंबर ऑफ डेज कब पता चलेगा, जब हम देखेंगे कितना पानी अवेलेबल है और कितना एक दिन में खर्च हो रहा है। तो देखो एक दिन में एक आदमी डेढ़ सौ लीटर पानी खर्च कर रहा है, तो एक दिन में चार हजार आदमी कितना लीटर पानी खर्च करेगा। हम्म देखो यहां पे क्या है कि एक दिन में एक आदमी कितना पानी खर्च कर रहा है, डेढ़ सौ लीटर। तो एक दिन में, क्योंकि हमें नंबर ऑफ डेज निकालना है ना, तो एक दिन का पानी खर्चा हमें चाहिए। चार हजार लोग उस गांव के, कितना लीटर पानी, तो four thousand into one fifty
Sixty thousand.
unit tens hundred thousand ten thousand lakh, six lakh people, sorry six lakh litres. और टैंक का डायमेंशन किसमें दिया हो, मीटर क्यूब। या तो हम उसको मीटर क्यूब से लीटर में चेंज करेंगे क्योंकि डिवाइड करना है ना फाइनली, या फिर इसको ही मीटर क्यूब में चेंज कर देते हैं। तो जब मीटर क्यूब में चेंज करेंगे तो किससे डिवाइड करना पड़ेगा, थाउजेंड से, ठीक है। तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, मीटर क्यूब में। तो ये हो गया सिक्स हंड्रेड मीटर क्यूब, यानी एक दिन में चार हजार लोग इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर खर्च करते हैं। अब हमें यह देखना होगा नंबर ऑफ डेज निकालने के लिए कितने दिन पानी चलेगा, तो हमें चाहिए volume of tank twenty into fifteen into six, कितना है twenty into fifteen into six divided by six hundred, तो ये हो जाएगा टेन फाइव एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन। कितना दिन हो गया, थ्री डेज, ठीक है। तो इस तरीके से हम सॉल्व करते हैं सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। अब देखो कल से कुछ दिन अब Science चलेगी, ठीक है। Science के कुछ चैप्टर्स बाकी थे तो मैं उसको कवर कर दूं, ठीक है। फिर उसके बाद मैथ्स का एक दो चैप्टर बस बाकी है, फिर हम पुराना उठा के फिर क्या करने लगेंगे, रिवीजन करने लगेंगे। दूसरा Science का ऑलरेडी मैं लेक्चर सब ले चुका हूं जो आपको गूगल क्लासरूम पे मिलेगा, तो वो डिटेल्ड फॉर्म में आपको देखो अब एक डेढ़ महीना दो महीने के अंदर सारे चैप्टर्स उतना डिटेल से पढ़ना ठीक है, तो इस वजह से हम रिवीजन तो करेंगे और डिटेल्ड में आपको वो चैप्टर्स वहां पे मिलेंगे, पुराने चैप्टर्स। तो आप अपना टाइम ऐसे यूटिलाइज कर सकते हो, उन लेक्चर को सुनिए जो Science वाले बेसिकली है, ठीक है। और मैथ्स के तो हम क्वेश्चन सॉल्व भी कर रहे हैं, तो Science में डिटेल, क्योंकि अब एक चैप्टर है डिटेल में अगर एक हफ्ता लग रहा है, जो हमने शुरू से पढ़ाना शुरू किया जून से, ठीक है, तो वो अगर मान लो दस लेक्चर लग रहा है एक चैप्टर खत्म करने में या छह लेक्चर लग रहा है, तो अगर सारे लेक्चर्स उतने टाइम लगाएंगे तो क्या कंप्लीट हो पाएगा रिवीजन? नो। तो रिवीजन में हम क्या करेंगे, शॉर्ट टर्म रिवीजन करेंगे, बट डिटेल में उसी चीज को आप उस वीडियो में देख सकते हैं, ठीक है। तो आप अपना टाइम Science के लिए बेसिकली डिटेल फॉर्म में समझने के लिए उसमें देख सकते हैं, बहुत अच्छे से वो सारी वीडियोस बनाई गई हैं, ठीक है, ओके। क्योंकि रिवीजन में हर चीज तो रिपीट नहीं कर सकते, लेकिन जैसे बहुत सारी चीजें हैं जो मेन मेन चीजें हैं उनको हम करेंगे, उनको उनको फोकस करेंगे, ठीक है। तो डिटेल में वहां देखिए और फिर रिवीजन हम यहाँ पे करेंगे ही करेंगे। और मैथ्स में क्योंकि अब एक दो चैप्टर रह गया है, फिर उसको हम कवर अप करेंगे कंपटीशन के क्वेश्चंस। अभी भी ये जितने क्वेश्चन है इसी टाइप के कंपटीशन में आते हैं, तो हम डिटेल में इसीलिए पढ़ रहे हैं, इसको कर रहे हैं ताकि जब हम सॉल्व करें तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सरफेस एरिया वॉल्यूम कंप्लीट होता है और हम आगे जो होगा वो जितने भी और क्वेश्चन होंगे कंपटीशन के वो रिवीजन में करेंगे। Is that clear? One by one जो चैप्टर्स आते हैं ज्यादा किसमें, कंपटीशन में, ठीक है, उनको हम कवर अप करेंगे, ओके।